Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज है संडे, तो मॉर्निंग का टाइम हो रहा है, जो कि मॉर्निंग के जो काम है मेरे मैंने कर लिए हैं, जैसे झाड़ू पोंछा डस्टिंग वगैरह वो सब हो चुकी है। और उसके बाद मैं आज मैं लग चुकी हूँ सुबह से ही काम पर, जो कि मैं पाँच बजे उठी थी। पाँच बजे उठने के बाद में और ये सब काम मैंने कहा आज कर लेती हूँ, जो कि मैंने घी बनाया। पहले मैंने उसको मट्ठा को चलाया, फिर उसके बाद में कुछ पहले से रखा हुआ था ये मक्खन, और उसके बाद में ये गरम कर करने रख दिया है। तो ये खड़े खड़े के काम होते हैं ना, ये जल्दी सुबह सुबह हो जाए तो फिर बहुत ठीक रहता है, नहीं तो फिर घर में ना दिन में ना बहुत काम होते हैं। तो उस वजह से मैंने ये सुबह ही शुरू कर दिया है। और इधर मैंने सुबह की चाय भी रख दी है। और सुबह सुबह मैंने कितने सारे काम कर दिए, जो कि देखो ये जो मैं बनाने जा रही हूँ आज कढ़ी, तो कढ़ी के लिए मैंने पकौड़ियों के लिए बेसन घोल के रखा है। और उसके बाद में मैंने इधर थोड़ा सा तो मट्ठा था, और उसके बाद में जो दही थी मेरे पास में वो भी मैंने मिक्स करके और ये घोल तैयार कर दिया है कढ़ी का। तो इसको कर दूँगी ना तो चाय वाय पीने के बाद में फिर, क्योंकि कढ़ी बनाने में ना बहुत टाइम लगता है। बाकी और भी मेरे पास काम है, जैसे कपड़े वगैरह धुलना, तो वो सब मैं करती रहूँगी। और इधर जो बर्तन खाली होते हैं ना, जिस दिन हम घी बनाते हैं उस दिन बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, चिकने बर्तन, वो सब भी मैंने साफ़ कर दिए सुबह सुबह। और देखो टाइम दिखाती हूँ आपको, पौने आठ बज रहे हैं अभी, और इतने टाइम तक मेरा इतना सारा काम हो चुका है। जो कि आठ बजे, जैसे मैंने बोला ना, मम्मी ज़्यादातर आठ बजे ही उठती हैं, तो तब तक अब चाय बन जाएगी और मैं चाय मम्मी को भी दे दूँगी और मैं खुद भी पी लूँगी। और उसके बाद में मैं बाकी के काम करूँगी। तो ये मेरा घी भी हो चुका है, ये मैंने बंद कर दी है। और अभी जैसे इसमें ना काफ़ी देर तक ये गर्म रहेगा, तो थोड़ा बहुत कमी होगी ना तो उसके बाद में, वैसे तो बहुत अच्छे से बन चुका है ये घी, और जो कमी होगी वो अभी मतलब ठीक हो जाएगा ये रखने के बाद में। और थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो मैं इसको मतलब छान के रख दूँगी। और देखो ऐसा घी हो जाता है ना रख के, फिर वो छानने की भी ज़रूरत नहीं रहती, लेकिन फिर भी मैं छान के ही रखती हूँ। और ये सारे बर्तनों को जो मेरे डब्बे वगैरह ना उनको सुखा दूँगी। और इधर मैंने चाय वाय पी के फिर उसके बाद में काफ़ी टाइम बाद <coughs> मैंने बना लिया इधर कढ़ी, जो कि कड़ कड़ के कड़ कड़ के जो होती है वो होती है कढ़ी। और ये बहुत देर से उबल चुकी है, जो कि इसमें मैंने पकौड़ियाँ भी डाल दी हैं। वो पकौड़ियाँ वाली कढ़ी किसको पसंद है मुझे कमेंट करके बताना, जो कि मेरे घर में तो आज बहुत टाइम बाद बन रही है, और जो कि मैं वॉइस ओवर तो बाद में कर रही हूँ। और ये बच्चों को इतनी पसंद आई ना कढ़ी, क्योंकि उन्होंने शोर मचा रखा था बच्चों ने कि आलू खिला खिला के बहुत दिन हो गए, कढ़ी बना दो आज, मतलब रात को ही बोल दिया था, तो इसलिए मैंने सुबह तैयारी की इसकी। और दूसरी तरफ मैंने घी भी गरम करने रख दी, मतलब दूध गरम करने, घी याद आ रहा है, जो कि पहले मैं घी गरम कर चुकी हूँ ना, इसलिए घी याद आ रहा है मुझे। और इधर मैंने दूध भी गरम कर दिया है, तो दूध का भी मतलब साथ ही साथ जब देखते रहो ना तो ठीक रहता है, नहीं तो निकल के बाहर आ जाता है। और इधर कड़ी पत्ता रखा हुआ है जो कि मैंने मंगाया था कड़ी के लिए, और इसको भी मैं उठा के रख दूँगी फ्रिज में, धो के रख दिया है मैंने, थोड़ा सा सूख जाएगा। और इधर मैं लगा लूँगी आटा, और अभी मुझे चावल भी बनाने हैं कढ़ी के साथ में। और ये देखो घी की कढ़ाई हो गई थी ना, वो कितना अच्छे से साफ़ कर दिया मैंने। और यहाँ पर जो डब्बे वगैरह है ना, उनको भी मैं धूप में सुखा के तभी रखूँगी। जो प्लास्टिक के डब्बे होते हैं, कुछ खाली होते हैं, तो वो सब मैं। और कढ़ी को अब कर देती हूँ मैं बंद, जो कि बहुत टाइम हो गया इसको उबलते उबलते। और जब ये बहुत अच्छे से उबल जाती है ना, तभी टेस्ट आता है इसमें। और ये मैं तड़का बनाऊंगी, जो कि घी वाला तड़का होता है लाल मिर्ची का, तो इससे टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए मैंने चावल वगैरह सब कुछ बन चुके हैं, कढ़ी है, चावल है, रोटियां हैं और सैलेड है, सैलेड में प्याज है। तो आप सब भी आ जाइए खाने के लिए, टेस्टी सी थाली है आज की हमारी, जो कि हमारे घर में तो बहुत ज़्यादा पसंद है। और उसके बाद में जैसे खाना पीना बन गया था ना, तवा जो है गरम था मेरा, तो रोटियां बना रही थी, तवा गरम रह जाता है, तो उस पर मैंने सोचा, मैंने कहा ये जो ख़त्म हो रखा था मेरा जीरा, जो भुना हुआ जीरा होता है ना, वो ख़त्म हो गया था, तो मैंने सोचा इसको भी मैं भून के रख लेती हूँ। और इसमें मैं भून, जैसे भुन जाएगा ना ये थोड़ी देर बाद, तो इसमें मैं हींग भी डाल दूँगी, जो कि हींग का जो है बहुत अच्छा रहता है। जो रायते में, हमारे यहाँ रायता रोज़ बनता है ना, तो ये मैं बना के रख लेती हूँ। तो एक बार तड़का लगाओ तो भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती, जैसे तड़का नहीं भी लगाओगे तो इससे जो है रायता बहुत अच्छा लगता है। तो ये इसको मैं एक साथ ही भून के रख लेती हूँ, जब ख़त्म हो जाता है ना, इस तरीके के काम हम बीच-बीच में करते रहते हैं ना दिन में, तो फिर हमारा काम जो है आसान रहता है। तो ये सब मैं काम करके रख दूँगी और इसको फिर ठंडा होने के बाद में, मतलब भून, अच्छे से भून के और ठंडा करके तब इसको मैं मिक्सी जार में पीस के और डब्बे में भर के रख दूँगी। तो ये भी तैयार हो जाएगा डब्बे में। और देखिए मैंने ये जो है मिक्सी में पीस भी लिया है, ठंडा होने के बाद में मैंने ये पीस भी लिया है। और इसको अब मैं पलट लेती हूँ डब्बे में, जो कि साथ ही साथ इस काम को ख़त्म कर दो ना तो फिर ख़त्म ही हो जाता है, नहीं तो एक बार छोड़ दो ना काम को तो फिर वो बढ़ता ही रहना है। तो ये डब्बे में पलट के रख दिया है मैंने और देखो ये बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो ऐसे ही काम करते रहना चाहिए बीच बीच में। Hello my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और कल मैं इस वीडियो का एंड ही नहीं कर पाई थी, तो मैंने सोचा चलो आज मैं बात करती हूँ। कल आज मंडे है तो हर हर महादेव आप सभी को। और आज मैंने बहुत सारे कपड़े धोए हैं, क्योंकि आज इतनी तेज़ हवा चल रही है ना ऊपर, बहुत तेज़ हवा चल रही है। देखो यही इधर ही मैंने कपड़े डाले हुए हैं। आज ना मैंने रजाइयों के सारे कवर धो दिए हैं, जो रजाई मुझे उठा के रखनी है ना उसके कवर मैंने सब धो दिए हैं। वैसे घर के कपड़े बहुत ज़्यादा जीन्स वगैरह बहुत हो रखी थी, वो सब भी धोई हैं। दो दिन से ना धो कपड़े धोने में ही लग रही हूँ। कल संडे था तो संडे को भी धोए, और आज मंडे है तो आज मंडे को इस तरीके के कपड़े निकाल लिए, जो कि जैसे दो दिन के लिए कहीं चले जाओ ना तो बहुत सारा काम हो जाता है। मैंने जो मतलब मेरी जेठानी जी है उनका वो था अरष्टी जो होती हैं वो थी, तो वो थी फ्राइडे की, और फ्राइडे से मैं सैटरडे को आई थी फिर। तो इस वजह से ना ये काम इतना फैल जाता है, जैसे एक दो दिन के लिए कहीं चले जाओ तो बहुत सारा काम लगता है, ऐसे लगता है दो दिन का काम ना एक महीने का काम पड़ा हुआ है। तो वो सब मैंने ख़त्म कर दिया है, इसीलिए मेरे ब्लॉग नहीं आ पा रहे हैं, जो कि वीडियो नहीं बना पा रही हूँ मैं। और आज सोचा चलो, कल शुरू किया था मैंने, कल भी फिर शाम को कंटिन्यू नहीं नहीं कर पाई। मैंने सोचा अब बात कर लेती हूँ थोड़ा सा बैठ के। और अभी भी मेरा सारा जैसे घर का जो खाना पीना सब कुछ हो चुका है, और हमारा तो व्रत है, मेरा और प्रिया का व्रत है, और उसके लिए भी कुछ बनाऊंगी अभी, क्योंकि खाना पीना से तो फ्री हो चुकी हूँ। पहले मैं कपड़े लेने के लिए गई, क्योंकि कपड़े ना सारे पूरी छत पर उड़कर ना फैल गए थे, तो वो गंदे हो जाएंगे, तो इस वजह से मैं कपड़े लेकर आई। मैंने कहा चलो इस वीडियो का मैं एंड कर दूँ, थोड़ी सी बातचीत कर लूँ, क्योंकि कल मैंने वीडियो शुरू किया था और हो ही नहीं पाया। फिर शाम को ऐसे ही हो जाता है, जब बीच में गैप हो जाता है ना वीडियो में, तो फिर आलस आ जाता है। आलस समझ लो या कुछ भी समझ लो, काम, या फिर ये समझ लो वीडियो के चक्कर में ना थोड़ा काम भी लेट हो जाता है, तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाई ना इसका एंड कर पाई शाम को। और अब वैसे कोशिश करूँगी मैं आगे कंटिन्यू वीडियो लाने की। तो चलिए फिर मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड करूँगी। आई होप मेरा छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट ज़रूर किया करिए, क्योंकि कमेंट से क्या होता है बहुत अच्छा लगता है हमें कि कमेंट आते हैं तो कमेंट पढ़ते हैं तो हमें आगे को मोटिवेशन मिलती है और आगे को वीडियो बनाने की भी मतलब मन करता है कि वीडियो बनाएं, आप लोगों से शेयर करें। और और शेयर तो ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए जो कि मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएँ। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूँगी। Bye bye.